Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं sainik school की जो Offline Counselling स्टार्ट हुई है, उस Offline Counselling में कहाँ कितनी सीट्स वैकेंट है इसके बारे में हम जानेंगे, ताकि जब आप sainik school के काउंसलिंग पे जाएं और वहाँ से जो आपको रिप्लाई मिलता है, क्योंकि कई जगहों पे पेरेंट को रिप्लाई दिए गए हैं कि भाई सीट ऑलरेडी फिल्ड है, आप क्यों आए हो यहाँ पे काउंसलिंग के लिए, तो उस टाइम पे आप यहाँ पे ये जवाब दे सको कि भैया ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी इतनी सीट यहाँ पे वैकेंट दिखा रहा है, ताकि आप इजीली वहाँ पे बता सकें। सो सेकेंड हम लोग बात करते हैं कि चेक कैसे करोगे। तो पहले आपको आना है काउंसलिंग की वेबसाइट पे, जो कि है all India Sainik School admission counselling 2024। Website का लिंक है pisa dot N C O G dot gov dot in. इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जब आप जाएंगे तो देखो एक तो है होम, होम के पास में है ये काउंसलिंग प्रोसेस। इस काउंसलिंग प्रोसेस पे देखो नीचे लिखा हुआ है लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट के नीचे वेटिंग लिस्ट। यहाँ से आप ये पता कर सकते हो कि आप किस स्कूल में कहाँ वेटिंग लिस्ट पे हो। तो इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है जिसको आप देख सकते हैं, ऊपर मैं आपको कमेंट में अवेलेबल करवा दूंगा। जैसे ही आप अलग-अलग कैटेगरीज सेलेक्ट करके सर्च पे डालेंगे और सर्च पे डालते ही आपको नीचे जो है वो डेटा अवेलेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका वेटिंग लिस्ट में कौन से नंबर पे आप यहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, ताकि उस अकॉर्डिंग आप वहाँ पे वेट कर सकें या फिर वहाँ पे प्रोसीड कर सकें कि आपको वहाँ पे एडमिशन मिलेगा या नहीं। क्योंकि ऑब्वियस है कि फर्स्ट नंबर वाले को पहली प्रायोरिटी मिलेगी, उसके बाद सेकंड वाले को, फिर थर्ड वाले को, और ऐसा करते हुए आपका नंबर आने वाला है। अभी जो हम बात करने वाले थे कि भैया कितनी सीट कहाँ पे वेकेंट है, तो देखो यहाँ पे एक टैब है स्कूल इन्फॉर्मेशन का, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफलाइन सीट मैट्रिक्स। अभी तक क्या होता था, सीट मैट्रिक्स होता था जो ऑनलाइन ई काउंसलिंग में काम आता था, लेकिन अब काउंसलिंग ऑफलाइन है। तो यहाँ पे आपको ऑफलाइन सीट मैट्रिक्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं क्लास 6 का ऑप्शन है, क्लास 9 का ऑप्शन है, तो एक एक करके मैं दोनों आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। क्लास 6 के ऑप्शन पे गए, किस टाइप का स्कूल, गवर्नमेंट वाले या प्राइवेट वाले, तो मैंने अभी गवर्नमेंट sainik school सिलेक्ट किया। अकेडमिक ईयर 2024 के लिए मैंने सर्च पे क्लिक किया। जैसे ही मैं सर्च क्लिक करता हूँ, देखिए आपके सामने सारे ऑप्शंस जो हैं वो अवेलेबल हैं। जैसे आंध्र प्रदेश का sainik school कल्लिकिरी में बॉय के लिए देखिए होम ओबीसी में 2 सीट वैकेंट है, जनरल के लिए 3 वैकेंट है, होम डिफेंस के लिए 2 वैकेंट है, अदर स्टेट से एससी के लिए 2 वैकेंट है, अदर से ओबीसी के लिए 4 वैकेंट है, अनरिजर्व के लिए 2 है एंड डिफेंस से 1 है। तो ऐसे टोटल 16 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो इस चीज़ का आप यहाँ पे रिकॉर्ड रखेंगे और अगर आपको कोई बोलता है कि भैया यहाँ पे तो सीट वैकेंट ही नहीं है, आपको किसने कहा, तो आप ये वेबसाइट खोलकर उनके सामने प्रेजेंट कीजिएगा कि भैया देखो वेबसाइट पे तो यही बता रहा है।
सेकेंडली अगर आप गर्ल कैटेगरी में हैं तो देखो गर्ल कैटेगरी में एक होम डिफेंस में है, एक यहाँ पे अदर ओबीसी में है, टोटल दो सीट यहाँ पे अवेलेबल है। ऐसे ही आंध्र प्रदेश के कोरुकोंडा में देखेंगे तो टोटल बॉयज़ के लिए सिक्स है, गर्ल्स की एक भी सीट नहीं है। अरुणाचल प्रदेश के ईस्ट सियांग में तेरह सीट्स अवेलेबल है। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं या फिर आप इस वेबसाइट पे भी जाकर देख सकते हैं। नीचे लिंक जो है वो अवेलेबल करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। गर्ल्स के लिए यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के ईस्ट सियांग में तीन सीटें हैं। असम के गोलपाड़ा में बॉयज़ के लिए नाइन सीट्स हैं। अभी क्लास सिक्स की बात कर रहा हूँ और डेट देख लीजिए यहाँ पे आज की डेट क्या है, सोलह आठ दो हज़ार चौबीस, तीन बजकर तेरह मिनट पे ये रिकॉर्ड किया जा रहा है, तो उस अकॉर्डिंग है। तो समय समय पे वेबसाइट अपडेट होती रहती है, तो उसको भी आप लोग यहाँ पे चेक जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट थिंग बात करते हैं बिहार के गोपालगंज की, तो भैया पंद्रह सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए वैकेंट है, गर्ल्स की टू वैकेंट है। बिहार के नालंदा में दस सीट बॉयज़ के लिए और फोर सीट गर्ल्स के लिए यहाँ पे वैकेंट है। अंबिकापुर छत्तीसगढ़ में नौ सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए है और गर्ल्स के लिए दो वैकेंट है। सेम एज गुजरात के बालाचड़ी में बारह सीटें जो हैं वो बॉयज़ के लिए और चार सीटें जो है वो गर्ल्स के लिए अवेलेबल है। हरियाणा के कुंजपुरा में देखो दस सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए और एक गर्ल के लिए अवेलेबल है। और हरियाणा के रेवाड़ी में थर्टी सीट्स बॉयज़ के लिए और थ्री सीट्स जो है वो गर्ल्स के लिए अवेलेबल हैं। हिमाचल प्रदेश के सुजानपुर तीरा में थ्री सीट्स बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए भी थ्री सीट ही वैकेंट है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर के नगरोटा में जाते हैं तो बॉयज़ का फाइव, गर्ल्स का वन है यहाँ पे। देन झारखंड के तिलैया में सेवन और वन बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए। कर्नाटका के बीजापुर में तेरह है बॉयज़ के लिए और चार हैं गर्ल्स के लिए वैकेंट। ठीक है, कर्नाटका के कोडागू में दस सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए वैकेंट है और तीन सीट गर्ल के लिए वैकेंट है। कज़ाकतूम में बॉयज़ के लिए पाँच और गर्ल्स के लिए दो वैकेंट है। जबकि मध्य प्रदेश के रीवा में अभी देखो यहाँ पे थर्टी वन सीट बॉयज़ के लिए दिखा रहा है और गर्ल्स के लिए थ्री सीट वैकेंट दिखा रहा है। अब ये कब की बात कर रहा हूँ, सोलह आठ दो हज़ार चौबीस तीन बजकर पंद्रह मिनट को रिकॉर्ड की गई है। देन महाराष्ट्र के चंद्रपुर की बात करूँ तो चौदह सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए तीन सीट वैकेंट दिखा रहा है। क्लास सिक्स की बात कर रहा हूँ। देन महाराष्ट्र के सतारा में बॉयज़ का सिक्स वैकेंट है लेकिन गर्ल्स का जीरो बता रहा है। देन इम्फाल मणिपुर की बात करते हैं तो बॉयज़ का सत्रह और गर्ल्स का चार वैकेंट है। देन मिजोरम के चिंगचिप में थर्टी सीट्स हैं बॉयज़ के लिए और फोर सीट्स गर्ल्स के लिए हैं। देन नागालैंड के पुंगलवा में फोर्टी फाइव सीट्स बॉयज़ के लिए और टू सीट गर्ल्स के लिए हैं।
देन आप जाते हैं उड़ीसा के भुवनेश्वर में तो चार सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए और ज़ीरो सीट गर्ल्स के लिए हैं। देन उड़ीसा के संबलपुर में पाँच सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए और ज़ीरो सीट गर्ल्स के लिए हैं। इसके बाद पंजाब के कपूरथला में बारह सीटें बॉयज़ के लिए और एक सीट गर्ल्स के लिए है। फिर चित्तौड़गढ़ राजस्थान की बात करते हैं तो एट सीट बॉयज़ के लिए और थ्री सीट गर्ल्स के लिए है। फिर राजस्थान में ही झुंझुनू में बॉयज़ के लिए ग्यारह सीटें हैं और गर्ल्स के लिए तीन सीटें वैकेंट हैं। तमिलनाडु के अमरावती नगर में छः सीटें यहाँ पे हैं बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए दो सीटें हैं। देन आफ्टर यूपी में बॉयज़ के झांसी में चौदह सीटें वैकेंट है और एक सीट यहाँ पे गर्ल्स की वैकेंट है। देन यूपी के मैनपुरी में बारह सीटें बॉयज़ की और फोर सीटें गर्ल्स की वैकेंट है। अमेठी में नाइन सीट यहाँ पे बॉयज़ के लिए और वन गर्ल के लिए वैकेंट है। फाइव सीट उत्तराखंड के घोड़ाखाल में बॉयज़ के लिए वैकेंट है और वन सीट यहाँ पे गर्ल के लिए वैकेंट है। इसके अलावा वेस्ट बंगाल के पुरुलिया में दस सीट और दो सीट यहाँ पे गर्ल्स के लिए वैकेंट है। ये तो था क्लास सिक्स के लिए। आज सोलह आठ तीन बजकर सोलह पी एम पे ये रिकॉर्ड हो रहा है। ऑफलाइन seat matrix है ये। अब बात करते हैं क्लास नाइन्थ का। sainik school में जाते हैं, 2024 पे जाते हैं एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो चलिए आंध्र प्रदेश का कलिगिरी ज़ीरो ज़ीरो है, नो प्रॉब्लम। कोरुकोंडा में एक सीट अदर स्टेट का अनरिजर्व में वैकेंट है। इसके अलावा तीन सीट यहाँ पे असम के गोलपाड़ा में है बॉयज़ का और वन गर्ल्स का। इसके अलावा सब ज़ीरो ज़ीरो है। छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में दो सीट है। फिर आगे देखिएगा गुजरात के बालाचड़ी में एक सीट है यहाँ पे। देन यहाँ पे हरियाणा के कुंजपुरा में एक ही है बॉयज़ के लिए। देन नीचे आते हैं रेवाड़ी में बारह सीटें हैं यहाँ पे हरियाणा में बॉयज़ के लिए और दो गर्ल्स के लिए। फिर हिमाचल प्रदेश के सुजानपुर तीरा में यहाँ पे दो सीटें वैकेंट है बॉयज़ के लिए, गर्ल्स का ज़ीरो ज़ीरो चल रहा है। फिर आता है वन सीट झारखंड के तिलैया में बॉयज़ के लिए और वन गर्ल्स के लिए। फिर कर्नाटका के बीजापुर में फोर है बॉयज़ के लिए और थ्री है गर्ल्स के लिए। फिर कर्नाटका के कोडागू में थ्री सीट्स है यहाँ पे बॉय के लिए और ज़ीरो सीट है गर्ल्स के लिए। देन यहाँ पे केरला के कज़ाकतून में दो सीट्स बचती है बॉयज़ के लिए, ज़ीरो सीट गर्ल्स के लिए है। रेवा वगैरह फुल है यहाँ पे। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में नाइन सीट वैकेंट है बॉयज़ के लिए, वन गर्ल्स के लिए। देन यहाँ पे महाराष्ट्र के सतारा में बॉय का टू सीट वैकेंट है, गर्ल्स का ज़ीरो है। देन मैनपुरी में मणिपुर में सॉरी इम्फाल में चार सीट हैं बॉयज़ के लिए, ज़ीरो है गर्ल्स के लिए। मिज़ोरम के चिंगचिप में पाँच यहाँ पे बॉयज़ के लिए अवेलेबल हैं, ज़ीरो है आगे। फिर नागालैंड के पुंगलवा में ट्वेंटी सेवन सीट्स है, मैं क्लास नाइन्थ की बात कर रहा हूँ, ठीक है, टोटल बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए वन वेकेंट है।
उड़ीसा के भुवनेश्वर में एक सीट बॉय के लिए वेकेंट है एंड गर्ल के लिए भी एक सीट है, बाकी ज़ीरो चल रहे हैं। पंजाब के कपूरथला में छः सीट वेकेंट है बॉयज़ के लिए एंड इसके बाद राजस्थान के चित्तौड़ में फाइव सीट वेकेंट है यहाँ पे बॉयज़ के लिए, झुंझुनू वगैरह ज़ीरो चल रहे हैं। चार सीट वेकेंट है तमिलनाडु के अमरावती नगर में बॉयज़ के लिए और एक गर्ल्स के लिए। इसके अलावा चार सीट वेकेंट है यूपी के मैनपुरी में बॉयज़ के लिए और वन गर्ल्स के लिए। फिर अमेठी में पाँच सीट है यहाँ पे बॉय के लिए और ज़ीरो है गर्ल्स के लिए। फिर यहाँ पे आते हैं घोड़ाखाल में, तो एक सीट यहाँ पे बॉय के लिए अवेलेबल है, गर्ल के लिए ज़ीरो अवेलेबल है। पुरुलिया में वेस्ट बंगाल में अगर आप जाते हैं तो दो आपका यहाँ पे हो जाएगा आ, किसके लिए, बॉय के लिए और ज़ीरो है गर्ल के लिए। तो टोटल ये पूरा seat matrix है, तो इसको आराम से आप देखिए और उस अकॉर्डिंग आप अपना डिसीजन लीजिए कि भाई कहाँ पे आपके चांसेस हैं, कौन से sainik school को आपको कॉल करना है। और अगर आपको sainik school के कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी चाहिए तो देखो स्कूल इन्फॉर्मेशन का टैब है, यहाँ पे जाना एंड यहाँ पे ये देखो ये स्कूल इन्फॉर्मेशन लिखा है, इसको क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे ये पूरी लिस्ट आपके सामने सारे स्कूल्स की ओपन हो जाएगी, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो। टोटल 73 स्कूल्स हैं जिनकी लिस्ट आपके सामने है। यहाँ पे उनकी वेबसाइट है, वो स्कूल किस तरीके का है, कौन से स्टेट में है, किस टाइप का स्कूल है, वहाँ का कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सो आई होप आप सभी के लिए आज का सेशन हेल्पफुल रहा हो। ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि टाइमली आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।